कि जो हम पहले ही फाइन करने उससे फिर से फाइन करेंगे क्या कि इलेक्रिक फिल्ल इस डूटू अप पॉइंट चार्ज था इस अब करें इस इस पहले हैं इस तब कर चुका लेकिन। और यह पहली डेरिवेशन ही बेसिक डेरिवेशन है बागी सब आप आराम के साथ कर सकते हो कैसे करना देखिए एक चार्ज आपको गीविन है पॉइंट ओकर आपको एक चार्ज गीविन है क्यों ठीक है इस पॉइंट चार्ज से आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है पॉइंट पी और हमारा उद्धेश क्या है पॉइंट पी पर इलेक्टिक फिल्ड इंटेंस कि फॉइंट करना गौस्तिरम से इसके लिए देखिए बेसिक स्टेप कर लीजे आगे की साथ डेरिवेशन आपको अपने आप हो जाएगी find करना है किस पॉइंट से होते वह इस पॉइंट से पास होते वे एक गॉशन सर्फिस आपको बनानी है लेकिन यह गॉशन सर्फिस बनानी है इस पॉइंट कीसा पास होते हुए उस पॉइंट से पास होते हुए जिस पॉइंट पर आपको इलेक्टिक फील्ट करना है और कोशिश करनी है कि क्या हो यह सिमिट्रिकल में सबसे सिंप्लेस स्ट्रक्चर सिमिट्रिकल स्ट्रेक्चर होता है इस तो आपने क्या किया आपने पॉइंट पी से पास होते हुए एक इस्पेरिकल गॉशियन सर्फिस का सेंटर कहां होगा पॉइंट पो होगा यह आपने इस पेरिकल गॉश्यन सर्पिस यहां बना ली कि याद कीजिए हमेशा आपको एक Gaussian surface अपने तरफ से बनानी पड़ेगी, जाधतर questions में, कुछ questions ऐसे भी हैं जा already आपको Gaussian surface given होगी, और उस Gaussian surface को ही आपने apply करना पड़ेगा, जाधतर derivations को आपको, question की form में एक दो question ऐसे आठुके हैं exam में, जहां Gaussian surface पहले ही आपको given है, otherwise Gaussian surface आपको बनानी पड़ती है, तो ए Gaussian surface आपने बना ली कैसी? Spherical Gaussian surface और यह surface hypothetical होती है, अक्सर, मतलब imaginary होती है, ठीक है, अब उसके बाद आपने क्या करना, जिस पॉइंट पर electric field फाइंट करना, उस पॉइंट पर आपको छोटा सा एक area consider करना होगा, कौन सा area consider करना होगा, ds vector, फिर इसमें भी वही कहानी है, क्या, such that limit, ds vector tends to 0, इतना छोटा area है कि इस से छोटा अगर कर देते तो 0 ही हो जाता, फिर आपको यहां draw करना है, area vector, मैं red से draw कर रहा हूं, this is the area vector n cap, this is the direction of area vector, यह जो surface shade किया है, यह पूरा surface क्या है, ds vector, और यह n cap क्या है, ds vector की direction, अब आपको यहां देखना होता है, कि electric field की direction कहा है, positive charge से electric field कैसा होता है, away from positive charge, this is the direction of electric field vector, n cap और e vector, ds vector, e vector, यहां दोने एक दूसरे के parallel आगए, अक्सर जब हम symmetrical Gaussian surface draw करेंगे, तो symmetrical Gaussian surface draw करने के दो फाइदे होते हैं, एक फाइदा जो हमेरे लिए ज्यादा important है, कि electric field हम constant कर लेते हैं और बाहर निकाल लेते हैं, दूसरा फाइदा यह होता है, कि electric field vector और area vector की बीच में, या तो आजाता right angle, या आजाता है, zero, तो वहां हमें फिर cos theta substitute करना आसान पढ़ जाता है, ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक कंसिडर करना है, consider Gaussian surface, passing through t with o as center, हालकि इस language को लिखने की जरुरत नहीं होती, लिख दें तो बेटार है, फिर आपको एक और consider करना है, consider bs vector, हम लिखते हैं से small area element, small area element, constant element, ds vector, around t, t के around करना है, जिस पोइंट पर आपको find करना है, electric field, ठीक है, अब small amount of electric flux linked with the area element, area element से कितना electric flux linked हुआ, simple सी बात है, e ds, यहां, sorry, e ds, cos 0, क्यों क्योंकि e vector parallel है किसके, ds vector के, तो d5e कितना हो गया बताओ, यह हो गया simply, e ds, then, total electric flux, linked with the Gaussian surface, phi e total, कैसे निका लो गया आप, integration, किसका, d5e का integration, over the closed surface, क्या है d5e, d5e आपके पास है कितना, e ds, over the closed surface, यहां हम limits नहीं लिखते, क्योंकि वहां, यह limit का ही काम कर रहा है कि over the closed surface पर आपको integrate करना है, ठीक है, अब यहां से, यहां हमें help मिलती है किस से, उस चीज़ से, जो हमने consider किया था, symmetrical से, तो यहां क्या लिखा जाता है, due to symmetry of Gaussian surface, e is constant all over it, हर जगा e constant है, तो फिर क्या हुआ, total electric flux, electric field को निकाल लिए बहर, और क्या रहा है यह integration, close integration ds, अब इस close integration of area element का क्या मतलब हुआ, यह छोटा सा ds element है, एक छोटा सा element यहां आप बार बनाया, इस फिर को आपने जोड़ दिया आपस में तो यह क्या बन जाएगा बताओ, जब हमारी Gaussian surface है, कैसी यह Gaussian surface, इस फेरिकल है तो सारे छोटे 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 यह ds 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 ds, add करते क्या बन जाएगा, surface area of sphere surface area of sphere कितना है, 4 pi r square तो यहां से बात निकल कर आई क्या कि total flux linked with the Gaussian surface is e 4 pi r square e is the strength of electric field यह निकल कर आया total electric flux linked with the Gaussian surface is e times 4 pi r square यह कैसे निकला है mathematical निकला है surface integral से निकला है ठीक है अब लड़ाएंगे हम Gauss theorem अब तक Gauss theorem का कोई रोल नहीं था ठीक है by by Gauss theorem Gauss ने क्या कहा था Gauss ने कहा था कि total electric flux is 1 by epsilon naught times the total charge कितना है क्यों है यह भी total electric flux है Gauss ने कहा और जो अभी हमने find किया था वो भी total electric flux है तो दोनों ही electric flux सेम हो गए न तो अब यहां से क्या बचा कितना हुः रहतो तो यहां से लग 1968 sample कितना है प्यoti षánd हाघ रहां का क jeंगा कितना हा हु़ग topic